हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अक्टूबर महीने की CURRENT AFFAIR लेकर आप सभी के सामने इस वीडियो में हाजिर हूँ। दोस्तों, इसमें जो ये CURRENT AFFAIR कराऊंगा, हरियाणा CURRENT AFFAIR ये रहेगी पूरे अक्टूबर महीने की मोस्ट इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIR। जो आपके आने वाले जो सीईटी ग्रुप डी है दोस्तों, फरवरी में जो संभव है, लगभग एनटीए ने एग्जाम डेट जो क्लियर कर दी है कि भी फरवरी में हम एग्जाम लेंगे। अब आपकी फरवरी मिडल के आसपास आपका एग्जाम हो सकता है, तो उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, साथ ही और एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, व्हाट्सअप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए अब सिलसिला क्वेश्चन का स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहला क्वेश्चन है, हरियाणा बोर्ड के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो ये बने हैं अभी वीपी यादव। वीपी यादव दोस्तों रेवाड़ी से हैं। वर्तमान में इनका समय या जन्म गांव पट्टीकारा महेंद्रगढ़ रहेगा। ध्यान रखना, हरियाणा बोर्ड के नए चेयरमैन बने हैं वीपी यादव। उसके बाद अगला है अभी हरियाणा के कृषि एवं कृषि एक किसान कल्याण मंत्री जेपी दलाल यानी कि जयप्रकाश दलाल ने ब्रिटेन में एक कैनफील्ड क्रैनफील्ड विश्वविद्यालय का दौरा किया है दोस्तों। इन्होंने यानी क्रैनफील्ड विश्वविद्यालय के दौरे पर ये रहे हैं। क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है कि हरियाणा के हाल ही में कौन से मंत्री ने जो न ब्रिटेन के क्रैनफील्ड का विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी का दौरा किया, तो आपको ध्यान रखना है इनका नाम कृषि एवं कल्याण मंत्री कौन है भाई? जेपी दलाल, जयप्रकाश दलाल, लोहारू भिवानी विधानसभा सीट से ये दोस्तों हैं। तो कृषि एवं कल्याण मंत्री, किसान कल्याण मंत्री, तो साथ के साथ आपका मंत्रालय भी कवर हो रहा है और स्टैटिक जीके भी इसमें साथ के साथ क्लियर होती रहेगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहें। अगला क्वेश्चन है, गुड गवर्नेंस के लिए मुख्यमंत्री मनोहर लाल को, मनोहर लाल खट्टर को चैंपियन ऑफ चेंज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो चैंपियन ऑफ चेंज पुरस्कार पूछेंगे किसको दिया गया है, तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल को। अगला क्वेश्चन है, चंडीगढ़ में, चंडीगढ़ में interactive forum on Indian economy संस्था ने उत्कृष्ट कार्यों के लिए हरियाणा की 25 हस्तियों को चयनित को चैंपियन ऑफ चेंज हरियाणा 2021 अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो कितनों को जो है ना हरियाणा हस्तियों को चैंपियन ऑफ चेंज पुरस्कार 2021 दिया गया, तो 25 हरियाणा के इसमें मेन मेन इंपॉर्टेंट व्यक्तित्व रहे। उसके बाद है भी गुरुग्राम में पहली बार राष्ट्रीय स्तर का सरस मेला लगेगा। तो सरस मेला कहाँ पर लगेगा इस बारी? गुरुग्राम में। वन्य जीव सप्ताह हरियाणा में कब से कब तक मनाया जाता है? तो 2 से 8 अक्टूबर 2022 तक इसमें जो अब की बार है वन्य जीव सप्ताह मनाया गया। हरियाणा के सभी चिड़ियाघरों में मुफ्त एंट्री है। तो हरियाणा में आपको पता होना चाहिए कितने चिड़ियाघर हैं भाई। तो हरियाणा में 3 छोटे चिड़ियाघर हैं। एक आपका रोहतक के अंदर रहेगा दोस्तों, एक भिवानी के अंदर रहेगा और एक रहेगा आपका पीपली यानी कुरुक्षेत्र के अंदर। तो 3 छोटे चिड़ियाघर आपके हरियाणा के अंदर है। इन सभी में अगर आप घूमने जाते हैं तो आपकी एंट्री बिल्कुल फ्री है दोस्तों।
अगला क्वेश्चन है, हरियाणा की पहली, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा ये, हरियाणा की पहली और भारत की दूसरी मूक बधिर वकील यानी एडवोकेट है दोस्तों। ये मूक बधिर हैं, कौन सी हैं, क्या नाम इनका है? तो हरियाणा की पहली है और भारत की दूसरी है। तो हरियाणा की पहली रहेंगी दोस्तों सुधामणि, ये फरीदाबाद की रहने वाली हैं। सुधामणि का संबंध आपसे पूछ लेगा, जो हरियाणा की पहली मूक बधिर वकील कहाँ से संबंध रखती हैं? फरीदाबाद से। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के किस शहर में सबसे पहले उनसठ सर्विस की सुविधा मिलेगी? किस हरियाणा के किस शहर में दोस्तों, हरियाणा के किस शहर में सबसे पहले उनसठ सर्विस की सुविधा मिलेगी? तो गुरुग्राम इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के गन्नौर शहर में फ्रांस के रुंगिस इंटरनेशनल मार्केट की तर्ज पर अंतर्राष्ट्रीय बागवानी बाजार बनाया जा रहा है। दोस्तों ये भी जानते हैं आप सभी, तो ये किसकी तर्ज पर बनाया जा जाएगा अलग से? इसमें दोस्तों देखिए अलग अलग फील्ड अलग अलग देश की पहल पर बनाई जा रही है। तो ये फ्रांस की इंटरनेशनल मार्केट है दोस्तों, क्या रुंगिस, इसकी तर्ज पर बनाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के किस शहर में भारतीय वायुसेना ने पहली बार नब्बेवां स्थापना दिवस मनाया है? तो चंडीगढ़ में। भारत के किस शहर में वायुसेना ने पहली बार नब्बेवां स्थापना दिवस मनाया? तो चंडीगढ़ में दोस्तों। देखिए कल आपका जो एग्जाम था दोस्तों एच टेट का, कल शाम वाली शिफ्ट का, उसमें बहुत सारे क्वेश्चन दोस्तों CURRENT AFFAIR HARYANA जीएस से आए हैं जो हमने कराए हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। जिनका आज एग्जाम है दोस्तों वो भी इन इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, क्या पता आपको भी यहाँ से आज आज में जो है एक दो क्वेश्चन आपका मिल जाए। तो छोटी सी वीडियो आप ज़रूर देख लेना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। तो हरियाणा की किस महिला को सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का अवार्ड मिला है? तो आप जानते हैं देखिए गोलकीपर जो ना हॉकी टीम में है, और हॉकी टीम में जो है ना हरियाणा की जो है ना खिलाड़ी गोलकीपर है, ज़्यादातर जो है ना अब की बार दबदबा दोस्तों हरियाणा के खिलाड़ियों का रहा है हॉकी की टीम में। तो सविता पुनिया को गोलकीपर बेस्ट गोलकीपर का अवार्ड मिला है। इनका संबंध दोस्तों सिरसा जिले से, सिरसा जो कि क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जिला है। पहले इस दोस्तों आपका भिवानी होता था, अब सिरसा है। बयालीस सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर इसका एरिया रहेगा। जो सविता पुनिया है इसका जन्म हुआ था दोस्तों 11 जुलाई 1990। तो 11 जुलाई 1990 को सविता पुनिया जो महिला टीम की गोलकीपर है, बेस्ट गोलकीपर गोलकीपर का अवार्ड इन्हें मिला है, सिरसा से संबंध रखती हैं। अगला है, हरियाणा राज्य के स्कूलों में बुधवार को साइबर जागरूकता दिवस मनाया जाएगा। तो दोस्तों देखिए जो ना साइबर अटैक अभी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, कभी किसी का जो है ना साइबर जो मतलब ऑनलाइन तरीके से धोखाधड़ी या फिर गेमिंग वगैरह के माध्यम से, तो ये सभी दोस्तों जो है ना साइबर के अंदर आता है। तो अब स्कूलों में दोस्तों राज्य के जो स्कूल है हरियाणा राज्य के अंदर, इनको इनमें जो है ना जो अपनी साइबर सेल है दोस्तों, वो हर बुधवार को किसी न किसी स्कूल में दोस्तों जागरूकता दिवस मनाया जाएगा। यानी बच्चों को उनके प्रति प्रेरित किया जाएगा कि भी आप इस तरह के हमलों से बचो, इस तरीके से आप अपना लॉस होने से बच सकते हैं। उसके बाद अड़सठवें राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार 2020 में दोस्तों हरियाणा के सूर्य कवि पंडित लक्ष्मी चंद के जीवन पर एक फ़िल्म बनी है, दादा लक्ष्मी चंद या दादा लक्ष्मी। इस फ़िल्म को बेस्ट हरियाणा फ़िल्म का अवार्ड मिला है। किस फ़िल्म को? आपसे क्वेश्चन पूछेगा हरियाणा की किस फ़िल्म को बेस्ट हरियाणा फ़िल्म अवार्ड मिला है? ये अड़सठवें राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार में मिला है। तो दादा लक्ष्मी दोस्तों, इस फ़िल्म के निर्माता और अभिनेता कौन है? यशपाल शर्मा। इनका संबंध दोस्तों हिसार से। तो दादा लक्ष्मी फ़िल्म के निर्माता निर्देशक कौन है, ये भी ध्यान दीजिएगा। यशपाल शर्मा हिसार से इनका संबंध है और बेस्ट फ़िल्म का अवार्ड मिला है दादा लक्ष्मी को। अगला क्वेश्चन है 19 से 24 सितंबर तक आयोजित इंडिया पुलिस गेम में अवकाश कुमार ने स्वर्ण पदक प्राप्त किया है। तो 19 से 24 सितंबर तक हुए थे आयोजित इंडिया पुलिस गेम में जो अवकाश कुमार जो है दोस्तों, इसने स्वर्ण पदक प्राप्त किया हरियाणा की तरफ़ से। अगला अभी दुबई मॉडल पर हरियाणा के गुरुग्राम में ग्लोबल सिटी बनाई जाएगी तथा चौथे गोलमेज सम्मेलन की अध्यक्षता मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने हरियाणा के अंदर की। तो दुबई मॉडल में, दुबई जो मॉडल है दोस्तों, उसके तौर तरीके पर हर गुरुग्राम में भी जो है ना एक ग्लोबल सिटी बनाई जाएगी। उसके बाद स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 में हरियाणा का ज़िक्र करते हैं। तो हरियाणा के पाँच शहरों ने जो ना स्वच्छता सर्वेक्षण में जो ना जगह बनाई है टॉप सौ के अंदर दोस्तों, जिसमें गुड़गांव, रोहतक, करनाल, पंचकुला और अम्बाला का ज़िक्र इसमें रहेगा। हरियाणा प्रदेश में गुरुग्राम सबसे स्वच्छ शहर माना गया है इन सौ शहरों में दोस्तों, जो आपके हरियाणा की पाँच शहर आए हैं उनमें गुरुग्राम सबसे स्वच्छ शहर है। ग्रामीण क्षेत्रों के स्वच्छ सर्वेक्षण में हरियाणा को दूसरा स्थान मिला है, यानी कि ऑल ओवर जो भारत के अंदर स्वच्छ सर्वेक्षण की ज़िक्र किया जाए ग्रामीण रूरल एरिया पर, तो उसमें हरियाणा को सेकंड स्थान मिला है। अगर मैं बात करता हूँ, देखिए दोस्तों, बारहवें नंबर पर चंडीगढ़, सेकंड पर रोहतक, थर्ड पर करनाल। धारूहेड़ा व बवानी खेड़ा को फास्ट मूविंग सिटी का अवार्ड मिला है। फास्ट मूविंग सिटी क्यों दोस्तों? यहाँ पर जो ना औद्योगिक क्षेत्र जो है ना विकसित होता जा रहा है। अगला है भी हरियाणा के गुरुग्राम में होलैंड तकनीक पर ग्लोबल फूल मंडी बनाई जाएगी। तो गुरुग्राम में जो ना होलैंड, जिसे हम नीदरलैंड भी कहते हैं दोस्तों, तो उनकी तकनीक पर क्या है, ग्लोबल फूल मंडी बनाई जाएगी। जो अंतर्राष्ट्रीय फूल मंडी है दोस्तों वो भी वहीं पर है, लेकिन जो बागवानी और फल फूल एग्रीकल्चर मार्केट जो है वो गन्नौर बड़ी इनके अंदर सोनीपत के अंदर है। तो ग्लोबल स्तर की फूल मंडी जो है वो कहाँ पर है? गुरुग्राम में होलैंड की तकनीक पर बनाई जाएगी। महिलाओं में खेलों के प्रति रुझान बढ़ाने पर राज्य स्तर खेलों में प्रदेश सरकार ने नगद पुरस्कारों में बढ़ोतरी कर दी गई है। राज्य स्तर के जो पुरस्कार है महिलाओं के प्रति उनका जो ना रुझान बढ़ाने के लिए खेलों खेलों में उनका अब जो ना पुरस्कार में बढ़ोतरी कर दी। पहले देखिए इकतीस सौ रुपये होता था, अब ग्यारह हज़ार रुपये कर दिए हैं। द्वितीय इनाम जो इक्कीस सौ रुपये होता था, अब इक्यासी सौ रुपये कर दिए हैं। और जो थर्ड प्राइज है वो ग्यारह सौ रुपये होता था, जिसे अब इकतालीस सौ रुपये कर दिया है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में टी ये हरियाणा के किस जिले में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की बैठक आयोजित होगी? तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये पहले पेपर में आ भी चुका है दोस्तों, सीईटी में आया था ये क्वेश्चन। तो गुरुग्राम में दोस्तों, हरियाणा के किस जिले में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की बैठक आयोजित होगी? तो गुरुग्राम में। अगला क्वेश्चन है, अड़सठवें नेशनल फिल्म समारोह में हरियाणा के करनाल निवासी मनदीप सिंह चौहान को उनकी निर्मित डॉक्यूमेंट्री फिल्म के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने रजत कमल पुरस्कार से सम्मानित किया है। इनकी फिल्म क्या का क्या नाम है? तो जस्टिस डिलेड वह डिलीवर्ड। तो इनकी फिल्म रहेगी जस्टिस डिलीवर्ड डिलीवर्ड। ये करनाल निवासी हैं मनदीप सिंह चौहान। मनदीप सिंह का संबंध भी पूछ सकता है किस जिले से? करनाल से। तो दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी अक्टूबर महीने की current affair Haryana current affair रहेगी, जो आपके सभी एग्जाम के लिए हरियाणा में जो भी एग्जाम उनके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।